अस्सलाम वालेकुम फॉर ऑल व्यूअर। आज का हमारा टॉपिक है Derivative quotient rule. इससे पिछली वीडियो के अंदर हमने पढ़ा था Product Rule, आज हम पढ़ेंगे Quotient rule. तो Quotient rule हमारे पास होता है कि अगर हमारे पास x ओवर वाई हो तो हम नीचे वाली का क्या बनाते हैं, स्क्वायर, और फिर हम क्या करते हैं कि नीचे वाली वैल्यू को एज इट इज़ लिख लेते हैं और जो ऊपर वाली वैल्यू होती है उसका क्या लेते हैं, Derivative, और फिर हम ऊपर वाली वैल्यू को लिखते हैं और नीचे वाली का क्या लेते हैं, सेकंड में Derivative. तो ये हमारे पास क्वेश्चन है y is equal to two x plus five three x negative two. तो इस क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करेंगे, differentiate, differentiate with respect to x। तो हम क्या आ जाएगा हमारे पास, d x over d y किसके बराबर हो जाएगा, नीचे बटा आ जाएगा, नीचे वाली वैल्यू का क्या बन जाएगा, स्क्वायर Quotient rule के मुताबिक, और नीचे वाली वैल्यू को एज इट इज़ लिखेंगे और दूसरी का क्या लेंगे, Derivative. दूसरी रकम क्या थी, पहली रकम बल्कि टू एक्स प्लस फाइव, फिर दरमियान में नेगेटिव, प्लस नहीं आएगा, प्लस प्रोडक्ट में, क्वोशेंट में नेगेटिव। तो अब हम क्या करेंगे, पहली रकम को एज इट इज़ लिखेंगे, ये वाली पहली रकम प्लस फाइव और डी ओवर डी एक्स, दूसरी रकम का क्या लेंगे, Derivative. दूसरी रकम क्या है, थ्री एक्स नेगेटिव टू। इसी तरीके से हम इसको ऐसे ही लिख लेंगे, थ्री एक्स नेगेटिव टू, इसका Derivative क्या होगा, टू एक्स, एक्स का Derivative वन और टू बन जाएगा, टू वन से मल्टीप्लाई होकर टू और फाइव का Derivative ज़ीरो। इसी तरीके से इसको हम ऐसे ही लिख लेंगे फर्स्ट वाली रकम को। दूसरी का Derivative क्या आएगा, एक्स का Derivative वन और थ्री के साथ वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री ही आएगा और दरमियान में ज़ीरो। थ्री एक्स नेगेटिव टू का होल का स्क्वायर, तो ये क्या बन जाएगा, three x negative two, two negative two x plus five, three में से ज़ीरो निकालेंगे तो थ्री ही बचेगा, थ्री एक्स नेगेटिव टू और इसका स्क्वायर। जब हम टू को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री द सिक्स एक्स साथ आ जाएगा और two two the four negative three two the six x और थ्री फाइव द फिफ्टी नेगेटिव फिफ्टी, क्योंकि ये दरमियान में नेगेटिव है तो ये नेगेटिव से रिप्लेस हो जाएंगे। थ्री एक्स नेगेटिव टू का square, six x six x से कट जाएगा क्योंकि ये पॉजिटिव का है और ये नेगेटिव का। नेगेटिव फोर और नेगेटिव फिफ्टीन कितना हो जाएगा, negative ninety, three x negative two और इसका स्क्वायर, तो ये क्या बन जाएगा इसका आंसर।
तो Quotient rule को समझने के लिए हम एक और क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 और 18 सेम थे, इस वजह से मैंने नहीं करवाए। अगर आपको कोई मसला हुआ तो मुझे बता देना। तो क्वेश्चन नंबर 20 है हमारे पास, t is equal to t square negative one over t square plus t negative two. इसका Derivative क्या बनेगा, हम इसको डिफ्रेंशिएट किसके मुताबिक करेंगे, differentiate with respect to t, t के हिसाब से इसे हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट। तो एफ ओवर टी है तो हम y को हम लेट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू फंक्शन के रूल से एफ ऑफ टी। तो यहाँ पे हम y को पुट करेंगे तो y किसके बराबर आएगा, d x, d y over d x. जो आप एफ टी भी लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एफ डैश टी, इससे भी आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं Derivative को। तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, नीचे वाली वैल्यू का स्क्वायर बन जाएगा, टी का square plus t negative two इसका स्क्वायर, और पहली र-, ये वाली रकम एज इट इज़ लिख लेंगे, t square plus t negative two, और दूसरी रकम का क्या लेंगे, Derivative अकॉर्डिंग टू टी, यहाँ पे एक्स नहीं आएगा, सॉरी टी। तो क्या बन जाएगा हमारे पास, इस रकम का derivative t square negative one, और दरमियान में नेगेटिव आपने डालना है, पॉजिटिव नहीं नेगेटिव। तो पहली रकम को एज इट इज़ लिखेंगे और दूसरी का क्या लेंगे, derivative according to t, t square plus t negative two. तो अब हम क्या करेंगे, इसको पहली रकम को एज इट इज़ लिखेंगे, t square plus t negative two, और दूसरी का Derivative क्या बनेगा, टी स्क्वायर का Derivative क्या होता है, टू टी, पावर नीचे आ गई, टू मल्टीप्लाई हो गया, और टू में से एक निकालेंगे तो वन, वन पावर हम लिखते ही नहीं, और वन, वन का Derivative क्या होता है, ज़ीरो, टू टी में से ज़ीरो निकालेंगे तो आंसर क्या आएगा, टू टी, तो मैं ज़ीरो नहीं लिखूंगा। इसी तरीके से अगली रकम को एज इट इज़ लिखेंगे और फिर जो दूसरी रकम का Derivative लेंगे क्या बनेगा, टी स्क्वायर का Derivative टू टी हमने अभी अभी निकाला है, और टी का Derivative हम सबको पता है वन, आपने प्लस और टी में फ़र्क रखना है। नेगेटिव टू और नेगेटिव जब कांस्टेंट वैल्यू आती है उसका Derivative ज़ीरो होता है, तो हम ज़ीरो नहीं लिखते, क्योंकि अब हम थॉमस की बुक को फॉलो कर रहे हैं, इस वजह से हम अब एडवांस लेवल पे हैं, तो हमें छोटी-छोटी चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं है। नेगेटिव टू और टी का स्क्वायर, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, टू टी, टू टी जब टी स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई होगा तो एक पावर इसकी है तो क्या बन जाएगी, टी की पावर थ्री, और जब टू टी टी के साथ मल्टीप्लाई होगा टू टी स्क्वायर और टू टी टू से मल्टीप्लाई होगा नेगेटिव फोर टी नेगेटिव, और जब ये मल्टीप्लाई हो गया आपस में क्या होगा, टी स्क्वायर टू टी के साथ two t three, t square one के साथ प्लस टी स्क्वायर और नेगेटिव वन टू टी के साथ negative two, negative one positive one के साथ नेगेटिव वन। डिवाइड में हमारे पास क्या बचेगा, t square plus t negative two का स्क्वायर। तो ये हम इस, इस रकम को ऐसे ही लिख लेते हैं एक बार, टू स्क्वायर नेगेटिव फोर टी, ये नेगेटिव में रिप्लेस हो जाएगा, नेगेटिव टू टी का cube negative t square, negative और नेगेटिव क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव टू टी, नेगेटिव और नेगेटिव पॉजिटिव वन। डिवाइड में हमारे पास क्या है, टू टी का स्क्वायर टी नेगेटिव टू इसका स्क्वायर, ये two t cube two t cube के साथ कट आउट हो जाएगा। बकाया हमारे पास क्या बच जाएगा, टू टी स्क्वायर में से टी स्क्वायर निकल जाएगा तो टी का स्क्वायर, फोर टी में से टू टी निकलेगा तो क्या बनेगा, नेगेटिव की रकम बड़ी है तो नेगेटिव टू टी, इसी तरीके से पॉजिटिव वन, पॉजिटिव वन। डिवाइड में हमारे पास क्या है, टी का square plus t negative two. ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। अब हम करेंगे question number twenty two. Question number twenty two है w is equal to two x negative seven x plus five. ये नेगेटिव पावर है, नीचे आके क्या बन जाएगी, positive x plus five, two two x negative seven. तो पावर वन हो तो हम पावर वन को लिखते ही नहीं, तो ये रकम ऐसे बन जाएगी। इसे हम डिफ्रेंशिएट किसके रिस्पेक्ट करेंगे, differentiate with respect to x, लेकिन यहाँ पे हम w को w ही लिखेंगे, w को डिनोट नहीं करेंगे, d ओवर एक्स। आपको एम सी क्यूज भी दे सकता है कि डिफ्रेंशिएट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डैश के साथ, ठीक है। तो इसका Derivative हम कैसे लिखेंगे कि पहले हम क्या करेंगे, नीचे वाली रकम का क्या बनाएंगे, स्क्वायर नीचे, और फिर नीचे वाली रकम को एज इट इज़ लिखेंगे, और फिर जो ऊपर रकम होगी नॉमिनेटर में उसका क्या लेंगे हम, Derivative एक्स प्लस फाइव, और फिर हम क्या लिखेंगे कि नॉमिनेटर वाली रकम को एज इट इज़ लिखेंगे और डिनोमिनेटर रकम वाली को, डिनोमिनेटर ये है, डिनोमिनेटर नॉमिनेटर, तो इसका क्या लेंगे हम, Derivative two x negative seven. तो इसका Derivative हमारे पास क्या बनेगा, टू एक्स नेगेटिव सेवन, और यहाँ पे एक्स का Derivative क्या होगा, वन, और फाइव कांस्टेंट है, इसका Derivative ज़ीरो, तो हम क्या लिखेंगे सिंपली वन। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्स प्लस फाइव को एज एज इट इज़ लिख देंगे, और टू एक्स का Derivative, एक्स का Derivative वन और टू साथ में वैसे आ जाएगा, और सेवन कांस्टेंट है, सेवन का Derivative ज़ीरो आएगा तो हम ज़ीरो नहीं लिखते, क्योंकि ज़ीरो हम बाद में भी ऐड करेंगे तो आंसर क्या आना है, एज इट इज़ आ जाना है।
टू। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन। तो अब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे वन के साथ, टू एक्स नेगेटिव सेवन और टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई होगा टू एक्स और बाहर नेगेटिव है तो ये नेगेटिव में रिप्लेस हो जाएगा। टू फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा टेन और बाहर नेगेटिव है negative ten. Two x negative seven का square, two x two x से कट गया, आंसर में क्या बच गया नेगेटिव टेन और negative seven negative seventeen, two x negative seven. तो ये था हमारे पास क्वेश्चन। इस तरीके से आपने Quotient rule को अप्लाई करना है। आप इसमें से कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। तो आज तक हम यहाँ तक ही पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।